Morning students, welcome to DSS online classes. Today I am going to start your EVS new chapter, chapter 17, Here Comes a Letter. We will learn our chapter 17, Here Comes a Letter. और हम जानेंगे जो लेटर हम पोस्ट बॉक्स में डालते हैं वहाँ से लेकर हमारे पहुँचने तक चिट्ठी को कौन कौन से रास्ते से होकर गुजरना पड़ता है। बच्चों, अगर हमें अभी किसी को मैसेज पास करना हो या फिर किसी को हैप्पी बर्थडे बोलना हो या फिर किसी चीज़ की भी बधाई देनी होती हो तो हम क्या करते हैं, हम मोबाइल उठाते हैं और फ़ोन करते हैं और तुरंत ही बात कर लेते हैं। लेकिन आज से 10-15 साल पहले जब हमारे पास मोबाइल फ़ोन नहीं हुआ करता था, तब एक दूसरे को चिट्ठियाँ या फिर मैसेज पास करने का एक ही तरीका होता था, वो है चिट्ठी लिखने का मेथड। उसी तरीके की एक चिट्ठी रीना नाम की एक लड़की ने अपने फ्रेंड अहमद को लिखा है। रीना जो कि अगरतला में रहती है और उसका फ्रेंड अहमद दिल्ली शिफ्ट हो गया है। रीना लिखती है, Ahmed you tell how are you, we all friends miss you a lot, hope you will come to Agartala in the vacation. Reena लिखती है, अहमद तुम कैसे हो, हम सब लोग, हम सब सारे दोस्त तुमको बहुत मिस करते हैं, आशा करती हूँ कि अगरतला तुम छुट्टियों में ज़रूर आओगे। तो रीना की तरह हमारे दोस्त जो कि दूर चले जाते हैं या फिर उनका ट्रांसफ़र हो जाता है तो उनको हम कैसे बातें कर सकते हैं, तो हम भी उनको चिट्ठी लिखकर अपनी बात को बता सकते हैं, उन्हें मैसेज पास कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अगरतला कहाँ पर है। तो ये है हमारा प्यारा भारत और भारत के ही एक राज्य त्रिपुरा की कैपिटल है अगरतला, जहाँ पर रीना रहती है, और ये है दिल्ली जहाँ पर अहमद रहता है। तो जहाँ पर रीना रहती है वहाँ पर दिल्ली, दिल्ली से उसने दिल्ली के लिए एक लेटर छोड़ा है और वो लेटर पास करते हुए दिल्ली तक पहुँचा है। तो रीना ने अगरतला के एक पोस्ट बॉक्स में एक लेटर पोस्ट किया जो कि ट्रैवल करते हुए दिल्ली तक पहुँचा है। So let's learn about the journey about the letter. चलिए लेटर के जो जर्नी होती है, जैसे कि जहाँ से हम पोस्ट करते हैं वहाँ से लेकर जहाँ वो पहुँचता है वहाँ तक की जर्नी के बारे में चलिए जानते हैं। I am a letter, मैं एक लेटर हूँ। A letter written with a pen and paper by Reena to her friend Ahmed. Reena ने मुझे पेन एंड पेपर के द्वारा लेटर लिखा है अहमद को। I was put in a letter box, फिर मुझे एक लेटर बॉक्स में रखा। The postman took me out and put me in a big bag. उसके बाद पोस्टमैन आते हैं और उसे मुझे लेटर बॉक्स से निकालते हैं और बड़े से बैग में रख देते हैं। Taking a ride on the postman's bicycle I reach the post office. उसके बाद पोस्टमैन अपने बाइस्कल पर मुझे रख कर पोस्ट ऑफिस पहुंचाते हैं।
There I was taken out of the big bag and stamped hard. फिर वहाँ पर मेरे उन, उन्होंने मुझे क्या किया, अपने बिग बैग से निकाला और वहाँ पर स्टैंपिंग की जाती है। स्टैंपिंग का मतलब होता है कि जहाँ से लेटर शुरुआत होता है, मतलब कि जहाँ पे हम लेटर को लेटर बॉक्स में डालते हैं वहीं का वहाँ पर एड्रेस स्टैम्प किया जाता है। तो स्टैम्प वाज अगरतला। तो चिट्ठी का जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुआ था? अगरतला से स्टार्ट हुआ था। तो स्टैम्प कहाँ का लगा? अगरतला का लगा। From where my travel began, जहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई। तो सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले मैंने एक लेटर लिखा, मतलब कि रीना ने एक लेटर लिखा और उस लेटर को एक लेटर बॉक्स में पोस्ट किया। उसके बाद पोस्टमैन आते हैं और उस लेटर को बड़े से बैग में लेकर जाते हैं और उसको कहाँ ले जाते हैं, एक पोस्ट ऑफिस पर ले जाते हैं। उसके बाद वहाँ पर स्टैंपिंग की जाती है, मतलब कि वहाँ पे स्टैम्प किया जाता है कि यहाँ से लेटर की जर्नी स्टार्ट हुई है। चलिए देखते हैं अभी लेटर को कौन-कौन से रास्ते से होके जाना है। After getting stamped I reached another big bag. Stamp लगने के बाद मुझे एक बिग बैग में रख दिया गया। This bag had many more letters all heading for Delhi. इस बैग में बहुत सारे लेटर्स थे जो दिल्ली के लिए थे। The red postal van dropped me at railway station. उसके बाद एक रेड पोस्टल वैन हम लोगों को रेलवे स्टेशन पहुंचा दी। There I got into a train going to Delhi. उसके बाद सारे लेटर्स को ऐसे बोरे में रख दिया गया और ट्रेन में रखा गया जो दिल्ली की तरफ जा रही थी। After a long journey of five to six days I reach Delhi. पाँच से छः दिन की लंबी यात्रा के बाद मैं दिल्ली पहुंच गया। I was sorted as per the area mention in the address written on me. उसके बाद सारे लेटर्स को छाटा गया एरिया वाइज, जो एड्रेस उस पर दिया गया है, मतलब कि किस एरिया में चिट्ठी को पहुंचाना है, इस तरीके से छाट दिया गया। One more stamp was put on me. उसके बाद लास्ट में एक और स्टैम्प दिल्ली का लगा। Finally the postman dropped me at Ahmed house. Finally मुझे पोस्टमैन ने अहमद के घर पहुंचा ही दिया। Let us revise again the journey of a letter. तो चलिए देखते हैं लेटर लिखने से लेकर पहुंचने तक का सफ़र कैसे होता है, नंबर वन टू एट। तो सबसे पहले हम लिखते हैं एक letter, that is number one. उसके बाद उस लेटर को एक रेड कलर के लेटर बॉक्स में पोस्ट कर देते हैं। फिर उसके बाद आते हैं पोस्टमैन और लेटर्स को निकाल कर छांटते हैं और उसको ले जाते हैं, स्टैम्प करते हैं, that is number four.
स्टैम्प करने के बाद सारे लेटर्स को एक जगह रखा जाता है कि पता चले कि कौन सा चिट्ठी या फिर लेटर कहाँ का है। जैसे कि कोई चिट्ठी गुजरात की है, राजस्थान की है, उड़ीसा की है, तो उसको छांटा जाता है और छांटने के बाद उसको पहुंचाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है दिल्ली, मतलब कि ये सारी चिट्ठियाँ दिल्ली के लिए हैं। उसके बाद फिर से उस लेटर को पोस्ट कर दिया जाता है जो एड्रेस दिया गया रहता है। फिर वहाँ पे जाने के बाद अगर दिल्ली चिट्ठी पहुँच गई तो दिल्ली का फिर से स्टैंप लगाया जाता है और उसके बाद चिट्ठी हमारे पास पहुँच जाती है। Write a letter to your friend. जैसे रीना ने अपने फ्रेंड अहमद के लिए एक लेटर लिखा है, आपको भी अपने फ्रेंड के लिए एक लेटर लिखना है। Reena wrote a letter to Ahmed. Reena ने अपने फ्रेंड अहमद के लिए लेटर लिखा। Write a letter to your friend in the class. आपको भी अपनी क्लास में अपने फ्रेंड के लिए लेटर लिखना है। Don't forget to write your friend's name. और फ्रेंड का नाम लिखना आपको नहीं भूलना है। Everyone has written a letter. सारे लोगों ने रिटन लेटर तो लिख लिया, but where do we post it? So we post in letter box. तो लेटर लिखने का भी एक तरीका होता है। चलिए देखते हैं लेटर को कैसे लिखते हैं। तो लेटर लिखने में सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एड्रेस से। जहाँ से हम लेटर को लिख रहे हैं वहाँ का सबसे पहले एड्रेस देते हैं और उसके बाद जिसके लिए लिख रहे हैं, जैसे कि मैंने लिखा है अपने फ्रेंड रुद्रा के लिए, डियर रुद्रा, तो सबसे पहले आप अपने फ्रेंड का नाम यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद मैंने एक लंबी सी लेटर मतलब चिट्ठी लिखी है अपने फ्रेंड रुद्रा के लिए और लास्ट में जिसके लिए आप लिख रहे हैं उनका नाम, जैसे कि आपका नाम यहाँ पर लिखना है, your lovingly Sakshi and Saksham. तो आपका जिसको आप लिख रहे हैं उसका नाम ऊपर होना चाहिए और आपका नाम लास्ट में होना चाहिए। Let us make a letter box for the class. चलिए एक लेटर बॉक्स बनाते हैं। तो लेटर बॉक्स बनाने के लिए या तो कोई एम्प्टी बॉक्स ले सकते हैं या फिर किसी डब्बे को आप पेंट करके ऐसा लेटर बॉक्स आप बना सकते हैं। ऐसा लेटर बॉक्स आप भी बना सकते हैं। तो ये तो हुई लेटर को लेटर बॉक्स में डालकर हम अपनी चिट्ठी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सकते हैं। तो चिट्ठी भेजने के अलावा क्या और कोई ज़रिया है जिससे हम अपने दोस्तों को मैसेज भेज सकते हैं? तो हाँ, पहले ज़माने के लोग इस तरीके के टेलीफोन का यूज़ किया करते थे अपनी बात को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। और जब हमारे देश में टीवी नहीं हुआ करता था तो उस समय के लोग अपने आसपास की न्यूज़ को सुनने के लिए इस तरीके का रेडियो का यूज़ किया करते थे। फिर आया टीवी। तो चिट्ठी भेजने के अलावा पहले के लोग टेलीफोन का भी यूज़ किया करते थे।